नमस्ते वाइल्ड लाइफ के शौकीनो आज हम दुनिया के दस सबसे खूब सूरत पक्षियों को खोजने के सफर पर निकल रहे हैं अपने कैमरे संभालो और चलो शुरू करते हैं सबसे पहले हमारे सामने हैं क्वेट्जल ये दिलकश पक्षी मध्य अमेरिका के रहने वाले हैं खास कर ग्वाटेमाला के हरे भरे जंगलों में इनके चमकीले हरे और लाल पंखों के साथ इसमें कोई आश्चरे नहीं की एस्टेक और माया लोग कभी नर कोईजल के पंखों को मुद्रा की तरह इस्तिमाल करते थे जरा सोचिए अगली बारी है मोर की भारत और श्री लंका के मूल निवासी ये पक्षी अपने शांदार पंखों के लिए मशूर हैं जो 6 फीट तक लंबे हो सकते हैं प्रजन के मौसम में नर मोर मादाओं को आकरशित करने के लिए एक चमकदार प्रदर्शन करता है कुद्रत का सच्चा तमाशा अब बात करते हैं उत्तरी अट्लांटिक के थंडे पानी में पाए जाने वाले खास कर आइसलैंड और नौर्वे के आसपास इन पक्षियों को उनके काले और सफेद शरीर और चमकीले रंग की चोंच से आसानी से पहचाना जाता है मज़ेदार बात पफिन मचली पकड़ने में माहिर गोता खोर होते हैं और पानी के भीतर फूर्ती से मचली पकड़ लेते हैं आगे बढ़ते हैं Birds of Paradise, स्वर्ग के पक्षी ये जादूई पक्षी New Guinea, आस्ट्रेलिया और आसपास के द्वीपों में रहते हैं अपने चमकीले और विस्तरित पंखों के लिए जाने जाते हैं खास कर नर पक्षी, ये ऐसे जटिल प्रेमालाप मरीती करते हैं जो किसी समोहन से कम नहीं जानवरों के सामराजय में ऐसा कोई दूसरा डांस फ्लोर नहीं है अगला है रेंबो लोरिकीट, इंद्रदनुशी तोता, रंगों का एक सच्चा विसफोर्ट औस्ट्रेलिया, इंडोनेशिया और प्रशांत महासागर के मूल निवासी ये पक्षी अपने पंखों में रंगों का एक इंद्रदनुश समेटे हुए हैं इनकी एक अनोकी ब्रश जैसी जीब भी होती है, जो अमरित और पराग खाने के लिए बिल्कुल सही होती है कुद्रत के छोटे से चित्रकार, अब मिलिए विल्सन's Bird of Paradise, विल्सन के स्वर्ग के पक्षी, से इंडोनेशिया के वाईगो और बटांटा द्वीपों पर पाए जाने वाले, ये पक्षी एक शांदार फिरोजी मुकुट और एक पन्ना हरे गले का दावा करते हैं नर पक्षी मादाओं को लुभाने के लिए उल्टे सीधे प्रदर्शन करते हैं ये देखने में एक मज़ा है, फिर हमारे पास है स्कालिट मको, लाल मको, मध्य और दक्षिन अमेरिका के घने वर्शावनों के मूल निवासी, खास कर अमेजन के, ये पक्षी अपने चमकीले लाल, नीले और पीले पंखों के साथ बेहद आकरशक होते हैं ये न केवल सुन्दर हैं, बलकि ये बेहद बुद्धिमान भी हैं और मानव भाशन की नकल कर सकते हैं बात करें तो पंक वाले दोस्त की, विक्टोरिया क्राउन पिजियन, विक्टोरिया ताज वाला कबूतर को मत भूलना न्यू गिनी में पाए जाने वाले, ये पक्षी अपने नीले भूरे पंखों और एक सुन्दर, फीते जैसे शिखर के लिए जाने जाते हैं ये सबसे बड़े और सबसे सुन्दर कबूतर प्रजातियों में से हैं राजसी और भवय, और अंत में हाई सिंथ मको, नील मको, मध्य और पूर्वी दक्षिन अमेरिका के मूल निवासी, खास कर ब्राजील के, ये पक्षी अपने आश्चरेजनक कोबाल्क नीले पंखों और प्रभावशाली आकार के लिए जाने जाते हैं इनकी मजबूत, गुमावदार चोचनट और बीजों को तोड़ने के लिए एकदम सही होती है एक वाकई उलिकनिय पक्षी, ये पक्षी न केवल अपनी सुन्दर्ता से हमें मोहित करते हैं, बलकि अपने पारिस्थितिक तंत्र में महत्वपून भूमी का भी निभाते हैं हर एक कुदरत के चमतकार का प्रमान है तो बाहर निकलो, इन शांदार जीवों को कैद करो, और उनकी सुन्दर्ता को अपनी अगली महान वाइल्ड लाइफ तस्वीर के लिए प्रेणा बनने दो अगली बार तक, खोज़ें